हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे जितने भी EPS 95 pension धारक हैं, आप सबका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, हम लोग बात करने वाले हैं राष्ट्रीय संघर्ष समिति के टीम के द्वारा आज दिल्ली के जंतर मंतर पे विशाल भव्य जो है तो अनशन उपवास प्रदर्शन किया जाना है। आज 20 तारीख है और 20 तारीख की सबसे बड़ी खबर मैं आपको बताऊंगा, लेकिन 20 तारीख से पहले मैं आपको बता दूं कि जो आज दिल्ली के जंतर मंतर पे राष्ट्रीय संघर्ष समिति के टीम के द्वारा एक विशाल धरना प्रदर्शन किया जा रहा है, उसके लिए कौन-कौन सी तैयारियां की गई हैं। आप तैयारियों को देखेंगे तो चौंक जाएंगे। मैं आपको जंतर मंतर का भी सीन दिखाऊंगा, लेकिन उसके पहले कुछ विशेष जो तैयारियां थी उन तैयारियों के बारे में आइए जानते हैं। अपने जो तो आप लोगों के साथ में उसी के बारे में डिस्कस करते हैं। राष्ट्रीय संघर्ष समिति की टीम के द्वारा कितना बड़ा संघर्ष किया गया है EPS 95 pension धारकों की पेंशन वृद्धि को लेके, उसी के ऊपर हम लोग जानेंगे आज के अपने इस नए वीडियो में। अरे दोस्तों, वीडियो को फटाफट से मैं अपने वीडियो को शुरू करता हूं। दोस्तों एक्चुअली ये है 18 तारीख का, लेकिन मैं 17 तारीख के डेट पे ही आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, लाइव मैं यहाँ पे आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। आइए थोड़ा सा फटाफट से मैं इसको देख लेता हूँ। सबसे पहले तो दिनांक 17 और 18 सात 2023 दोनों की अपडेट यहाँ पे रहेगी। 17 तारीख और 18 सात 2023 की अपडेट है। पोस्ट क्रमांक ये दो है, इसके पहले पोस्ट क्रमांक एक ऑलरेडी जो है तो बताया जा चुका है या लिखा जा चुका है। अब मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ कि EPS 95 pension धारकों के लिए है कि EPS 95 pension बचाओ अभियान अंतर्गत सात दिवसीय विशेष कार्यक्रम की घोषणा अनुसार, सात दिवसीय विशेष कार्यक्रम की जो घोषणा हुई थी उसी घोषणा के अनुसार सबसे पहले आपको यहाँ पे जानना होगा कि दिनांक तेरह सात दो हजार तेईस से दिनांक उन्नीस सात दो हजार तेईस तक माननीय सांसद महोदय के निवास स्थान कार्यालय के सामने उपवास अनशन, धरना प्रदर्शन, धरना सत्याग्रह ज्ञापन सौंपने का राष्ट्रव्यापी जो तो कार्यक्रम चला है। और वह साथ ही साथ दिनांक बीस सात दो हजार तेईस को दिल्ली में जंतर मंतर पर NAC के राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर अशोक रावत जी के द्वारा केंद्रीय कार्यकारिणी के सदस्यों सहित एक दिवसीय उपवास अनशन किया जाना सुनिश्चित हुआ था, जो कि आज हो भी रहा है और ये बहुत ही अच्छे से संपन्न भी हो रहा है, बहुत ही अच्छे तरीके से किया जा रहा है। उस विषय में भी हम लोग बात करेंगे। फिलहाल आज भी हम लोग इस विषय में बात करने वाले हैं। अब मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि दिनांक 17 सात 2023 को यहाँ पे आप देख सकते हैं, दिनांक 17 सात 2023 को राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर अशोक राव जी दिल्ली पहुंच चुके थे। चूंकि दिल्ली में ही बहुत सारे जितने भी हमारे सांसद लोग थे वो दिल्ली में ही मुलाकात करने वाले थे उनसे, इसलिए वो सत्रह सात को ही दिल्ली पहुंच गए थे। NAC के चीफ के निर्देशानुसार दिना पहले नंबर पर है दिनांक सत्रह सात दो हज़ार तेईस को CITU के महासचिव व भूतपूर्व सांसद माननीय श्री तपन सेन जी की महासचिव श्रीमती अमरजीत कौर व HMS के महासचिव व CBT के सदस्य श्री हरभजन सिंह सिद्धू से मिल, मिलकर NAC के राष्ट्रीय प्रतिनिधि मंडल ने पेंशनर्स के चार सूत्री मांगों पर चर्चा की। मांगों को मंजूर करवाने में सभी प्रकार से सहयोग और मदद की अपेक्षा व्यक्त की। वह उन्हें ज्ञापन सहित महत्वपूर्ण दस्तावेज भी सौंपे। कुछ दस्तावेज थे जो EPS 95 pension धारकों के लिए अति महत्वपूर्ण थे, जिनको प्रस्तुत किया जाना था, उन दस्तावेजों को भी प्रस्तुत किया गया। इसके बाद में तीनों यूनियन के माननीय महासचिव महादेव ने विषय विषय की गंभीरता को समझते हुए अविलंब कार्रवाई करने का आश्वासन दिया। तो ये EPS 95 pension धारकों के लिए एक बहुत ही अच्छा जो तो विकल्प था और हमारे जो कमांडर अशोक रावत जी ने जो तो वहाँ पे तीनों सचिवों को जो ज्ञापन दिया, वो एक बहुत ही बेहतरीन कार्य था EPS 95 pension धारकों के लिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण ये बात थी कि उन तक EPS 95 pension धारकों की समस्या पहुँचे, क्योंकि संसद का ये जब मानसून सत्र शुरू होने वाला है आज से तो आज जो तो उन EPS 95 pension धारकों की जो समस्याएँ थी, उन समस्याओं को पहुंचाना बेहद ज़रूरी था। आगे देखते हैं दिनांक अठारह सात दो हज़ार तेईस को एनएससी के प्रतिनिधिमंडल ने बीएमएस के महासचिव श्री रविंद्र हिमते जी से मुलाकात की। वह बीएमएस के सभी सीबीटी सदस्यों को पेंशनर्स की मांगों को मंजूर करवाने हेतु सहयोग की अपेक्षा व ज्ञापन दिया गया उनको और उनको ज्ञापन सौंपे। श्री रविंद्र हेमते जी ने एनएससी की मांगों के प्रति सहमति दर्शाते हुए सभी प्रकार से पूरा सहयोग करने की बात कही। इस मौके पर बीएमएस के भूतपूर्व महासचिव व सीबीटी के सदस्य श्री ब्रिजेश उपाध्याय जी की विशेष उपस्थिति रही है। तो दोस्तों, ये भी एक बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बड़ा काम राष्ट्रीय संघर्ष समिति की टीम के द्वारा किया गया कि बीएमएस के भूतपूर्व महासचिव व सीबीटी के सदस्य श्री ब्रिजेश उपाध्याय जी की विशेष उपस्थिति थी। उनके जो तो समक्ष ही ये सभी काम हुए हैं। तो कहीं ना कहीं सरकार तक वहां से भी मैसेज EPS 95 pension धारकों की जो समस्याएं थी वो भी पहुंच चुकी होंगी। अब मैं आगे बताता हूं, दिनांक अठारह सात दो हज़ार तेईस को ही एनएससी के प्रतिनिधिमंडल ने श्रम पर अस्थायी समिति के सदस्य माननीय सांसद श्री विजय पाल सिंह तोमर जी से मुलाकात कर उन्हें पेंशनर्स की समस्याओं से अवगत कराया व माननीय महोदय से पेंशनर्स की मांगों को मंजूर करवाने का निवेदन करते हुए ज्ञापन सहित महत्वपूर्ण दस्तावेज भी सौंपे। इस मुलाकात के लिए प्रयत्न कर रहे श्री कोमल सिंह मंडल उपाध्यक्ष मेरठ का विशेष आभार जो तो उनका व्यक्त कर रहे हैं जितने भी EPS 95 pension धारक हैं आप सबका भी। और साथ ही साथ में जो हमारे राष्ट्रीय संघर्ष समिति के राष्ट्रीय कमांडर जो अशोक रावत जी हैं, उन्होंने EPS 95 pension धारकों के लिए जो इतना बड़ा संघर्ष किया, उसके लिए हमारे जितने भी EPS 95 pension धारक हैं सभी अपने तहे दिल से उनका शुक्रिया करते हैं। और साथ ही साथ में उम्मीद करते हैं कि आज के दिन में जो दिल्ली के जंतर मंतर पे एक भव्य अनशन किया जाना है वो बहुत ही अच्छे से संपन्न होगा और जीत राष्ट्रीय कमांडर अशोक रावत जी के साथ ही साथ में जितने भी हमारे EPS 95 pension धारक हैं उन सब की जीत होगी। आगे मैं बता दूं कि सही भी महानुभावों के सभी महानुभावों को दिनांक बीस सात दो हजार तेईस के दिल्ली आंदोलन की जानकारी दी गई। प्रतिनिधिमंडल के राष्ट्रीय महासचिव श्री बीरेंद्र सिंह राजावत, राष्ट्रीय सचिव श्री रमेश बंगुरा, उत्तर प्रदेश मुख्यालय लखनऊ के मुख्य समन्वयक श्री राजीव भटनागर, दिल्ली एनसीआर के मुख्य समन्वयक श्री एस के शर्मा, एनएससी दिल्ली के नेता श्री राजेंद्र क्षत्रिय व श्री बी एस राणा उपस्थित रहे। कुछ तस्वीरें भी आई, तस्वीरों पे हम लोग एक बार नजर डालते हैं। ये तस्वीरें, हालांकि इन तस्वीरों के ऊपर मैं अलग से वीडियो बना के आप लोगों के बीच में प्रस्तुत कर दूंगा, इन वीडियो को आप देख लीजिएगा। और फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही था दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि ये आप जानकारी और वीडियो दोनों आपको पसंद आई होगी। सीधा इसके बाद में हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आपको लेकर चलता हूँ दिल्ली जंतर मंतर पर। वहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि राष्ट्रीय कमांडर साहब हमारे EPS 95 pension धारकों के लिए किस प्रकार से संघर्ष कर रहे हैं दिल्ली में। दिल्ली के सीन को भी मैं आपको दिखाऊंगा। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही था। फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जितना ज़्यादा हो सकता है उतना ज़्यादा इस वीडियो को आगे लोगों तक पहुंचाए ताकि सभी तक यह जानकारी अच्छे से पहुंच सके। मिलते हैं नई वीडियो में नए अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।